Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं इस वीडियो में जेड प्लांट के बारे में बात करूँगी कि इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए क्या नहीं करना चाहिए। अक्सर मैं अपने सभी वीडियो में बताती हूँ कि जेड प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए आपको क्या करना चाहिए। दिसंबर का महीना है, सर्दियों का सीज़न है, तो आज मैं इसके बारे में बात करूँगी कि इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए आपको सर्दियों में क्या नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि अब ठंड ज़ोरों से बढ़ने वाली है, तो इस मौसम में अगर आप कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जिससे आपका जेड प्लांट ख़राब हो जाता है, तो आज मैं उसी के बारे में बताऊँगी कि आप ये गलतियाँ बिल्कुल भी ना करें। तो दोस्तों, आज जो भी मैं बात शेयर करूँगी आपसे, अगर वो टिप्स आप अपनाते हैं तो आपका सर्दियों में जेड प्लांट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अक्सर मेरे पास कमेंट आता रहता है कि मेरा जेड प्लांट ख़राब हो गया है या इसकी कटिंग चल नहीं पा रही है, कैसे लगाएँ, क्या करें। वैसे दोस्तों, मैं एक बात बता दूँ कि ये एक हार्डी प्लांट है, ये जल्दी ख़राब नहीं होता है, लेकिन कुछ छोटी-छोटी गलतियाँ होती हैं जिसके कारण ये प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो आज मैं उन्हीं छोटी-छोटी बातों को आपसे शेयर करने वाली हूँ, तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। बीच-बीच में अगर बातें छूट जाएंगी तो वो अगर आप अपने पौधे पे अपना देंगे तो आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं सनलाइट की। इसे सनलाइट बहुत ज़्यादा पसंद होती है, ये धूप वाला ही पौधा होता है, तो सर्दी हो या गर्मी इसे चार से पाँच घंटे की धूप मिलनी ही चाहिए। आप इसे ऐसी जगह रखें जहां पर प्रॉपर सनलाइट आती हो। जब इसे तीन से चार घंटे की धूप मिलेगी तो इसकी ग्रोथ भी आपको अच्छी देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स, दूसरी बात यह है कि आपको इसके ऊपर दो से चार दिनों पर शावरिंग ज़रूर करनी है। पानी की बौछार से इसको धुल देना है, क्योंकि इसकी पत्तियों पर अक्सर आप देखते होंगे धूल जम जाती है। पत्तियों से ही ये अपना भोजन बनाते हैं, तो इनकी पत्तियों पर अगर धूल जमी रहेगी तो ये अपना भोजन नहीं बना पाएंगे और इनकी ग्रोथ में कमी हो जाएगी। ध्यान रखें दोस्तों, जब भी आप जेड प्लांट पर स्प्रे कर रहे हैं तो उसे मॉर्निंग के वक्त या दिन के वक्त ही करें। शाम के वक्त अगर आप इस पर स्प्रे कर देते हैं तो इनकी पत्तियों में पानी जमा हो जाता है, जो फंगस का रूप ले लेता है और आपके प्लांट को ख़राब कर देता है। और फ्रेंड्स, सर्दियों में जेड प्लांट में पानी भी आपको सुबह के वक्त ही देना है, शाम को इसमें पानी नहीं देना है। इनकी जड़ों में ठंडक का रूप ले लेती हैं और जब भी पानी दें तो अगर आपके घर में मोटर वगैरह लगी है तो ताज़ा पानी ही निकाल कर दें। ज़्यादातर जेड प्लांट पानी की वजह से ही ख़राब हो जाता है। अगर आप इसमें पानी बराबर देते रहेंगे तो ये प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो सर्दियों में इसे लगभग आठ से दस दिन के बीच में एक बार ही पानी देना है। मैं तो जब भी पानी देती हूँ तो इस पर वाटर स्प्रे कर देती हूँ, जिससे इसकी पत्तियाँ भी धुल जाती हैं। पत्तियाँ जब धुल जाएंगी तो ये अपना भोजन ठीक से बना पाएंगी और इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। तो दोस्तों, अक्सर मेरे पास कमेंट आता रहता है कि मेरा प्लांट चलता नहीं है, ख़राब हो जाता है, कटिंग नहीं लगती है। तो क्या करते हैं हम लोग, कटिंग लगाते हैं या कोई प्लांट होता है उसमें पानी डाल डाल कर हम लोग उसे सड़ा देते हैं। देखिए मेरा गमला कितना सूखा हुआ है, बिल्कुल ही मिट्टी ड्राई हो चुकी है। मैंने इसमें आठ दिन से पानी नहीं दिया है, तब भी ये मेरा प्लांट इतना हेल्दी है। आज मैंने सिर्फ दिखाने के लिए आपको इसमें वाटरिंग की है क्योंकि काफ़ी सारी धूल इसमें जमा हो चुकी थी। और फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम है तो इसकी कटिंग आपको अभी नहीं लगानी चाहिए, ना ही इसकी प्रूनिंग करनी चाहिए, क्योंकि ये रेस्ट समय होता है इसका। अगर आप इसकी प्रूनिंग करेंगे या फिर इसकी कटिंग लगा देंगे तो उसमें रूट्स नहीं आएंगी और ना ही नई ब्रांच निकलेगी। और फ्रेंड्स, जो भी आपने topiary वगैरह बना रखी है उसमें भी आपको कटाई छटाई बिल्कुल भी इस मौसम में बंद कर देनी चाहिए। जो भी लुक आपका तैयार किया हुआ है उसको वैसा ही रहने दें, कटिंग करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस समय इसकी ग्रोथ बिल्कुल ही रुक जाती है। सर्दियों में इसका रेस्ट का सीज़न होता है तो आप इसकी कटाई और कटिंग वगैरह लगाना बिल्कुल बंद कर दें। और ध्यान रहे दोस्तों, एक बात का और ख्याल रखना है, इस मौसम में आप इसको किसी भी तरह का फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी ना दें। ये फ्रेंड्स मेरा round shape jade plant है जो मैंने आपसे वीडियो भी शेयर किया था, काफ़ी सपोर्ट किया था आपने। ये मदर प्लांट है जिससे मैंने ये छोटे-छोटे पौधे तैयार कर रखे हैं। इससे मैं एक और लुक देने वाली हूँ, पिकॉक का लुक देने वाली हूँ। तो मैंने इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी कर ली है, ये कटिंग काफ़ी सारी लगा रखी हैं और बहुत सारे चीज़ें मैंने बनाई हैं, कुछ topiary भी तैयार करी हैं। लेकिन ये मौसम इसके रेस्ट का होता है तो इसमें खाद वगैरह देना बिल्कुल ही बेकार हो जाता है। आप जब गर्मियाँ शुरू हों तब इसे लिक्विड फर्टिलाइज़र से स्टार्ट करें और लिक्विड फर्टिलाइज़र देना शुरू करें। और फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में आपको एक बात का ख़ास ध्यान रखना है, जो भी प्लांट आपने छोटे पॉट में लगा रखे हैं उनको शाम के वक्त या तो इसके ऊपर कपड़ा डाल दें या फिर किसी प्लांट के नीचे रख दें। छोटे प्लांट ज़्यादा सर्दी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण ये ख़राब हो जाते हैं। तो इन्हें हमेशा ध्यान रखिएगा, इन्हें फुल सनलाइट में रखिएगा और शाम के वक्त इन्हें ऐसी जगह रखिएगा जहाँ पर इनके ऊपर पाला वगैरह ना पड़े। ओस ज़्यादा पड़ जाती है तो ये पौधे बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें किसी भी पेस्टिसाइड का उपयोग ना करें क्योंकि इस मौसम में इसमें कोई भी कीड़ा नहीं लगेगा, तो इसमें पेस्टिसाइड उपयोग करना बेकार है। बेकार में ही केमिकल का यूज़ करेंगे और अपना प्लांट ख़राब करते रहेंगे। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, इस मौसम में पीली पत्तियां बहुत जल्दी होने लगती हैं, तो इन्हें फुल सनलाइट में रखिए और वाटर स्प्रे करते रहिए, तो उससे आप पीली पत्तियों से भी बचे रहेंगे। और अगर एक आध पीली पत्तियां दिखती भी हैं तो उन्हें हाथों से ऐसे ही हटा दें। इनकी पीली पत्तियां क्यों होती हैं सर्दियों में ख़ास तौर से? क्योंकि सर्दी ज़्यादा होती है, पाला पड़ता है, ओस गिरती है, इनकी पत्तियों में ऑलरेडी पानी भरा रहता है, जिसके कारण ये ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती हैं और अपने वज़न को सहन नहीं कर पाती, वो फिर पीली होकर गिर ही जाती हैं। तो इसलिए इसे पानी से बचाएं, ज़्यादा धूप दें, किसी भी तरह का फर्टिलाइज़र ना यूज़ करें और शाम की ओस से ज़रूर बचाएं।
और फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि इस मौसम में आप इनकी गुड़ाई करना बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि गुड़ाई करने से इनकी रूट डैमेज हो जाती हैं और ये प्लांट जल्दी बेकार हो जाता है। जब गर्मियों में इन्हें खूब धूप मिलने लगे, पानी ठीक से देने लगे, तब इनकी गुड़ाई करना शुरू कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.